जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे सन 2011 में टेंथ क्लास बोर्ड में आया हुआ क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है। Find the value of the middle term of the following AP. ये हमें एपी दी गई है और इसके लिए हमें मिडल टर्म निकालनी है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो ये क्वेश्चन है चैप्टर नंबर फाइव से लिया गया है एपी। तो इसमें एपी हमें दी गई है minus six, minus two, two और लास्ट टर्म है हमारी फिफ्टी एट। ठीक है, तो देखिए ए क्या हो जाएगा, माइनस सिक्स हमारा ए हो जाएगा। ओके, ए बराबर माइनस सिक्स। तो डी क्या हो जाएगा, पिछली टर्म में से अगली टर्म को माइनस करेंगे तो हमारा डी आएगा, यानी कि माइनस टू में से माइनस करेंगे माइनस सिक्स को। ओके, तो ये देखिए कर दिया है, माइनस टू में से माइनस किया माइनस सिक्स को तो हमारा आएगा D. Okay, minus two minus minus plus और ये सिक्स, छः में से दो गया तो चार, ये आ गया हमारा डी। अब हम लगाते हैं formula A plus N minus one D is equal to fifty eight. ठीक है, जो लास्ट टर्म है हमारी वो फिफ्टी एट, तो हमने यहाँ लिख दिया। ए की जगह minus six, N minus one और डी की जगह फोर। ये देखिए अभी हमारा डी आया था ना फोर, वो हमने यहाँ लिख दिया बराबर फिफ्टी एट। ओके, अब माइनस सिक्स इधर गया तो plus six, fifty eight plus six हो गया सिक्सटी फोर। चार यहाँ गुणा हो रहा है तो इधर आके भाग हो गया। अब चार से आप चौंसठ को भाग करेंगे तो हमें मिलेगा सोलह। ओके, अब ये माइनस वन है, इस तरफ आया तो प्लस वन, तो सोलह और एक हो गया सत्रह, तो एन बराबर हमें मिला सत्रह। अब हमें मिडल टर्म निकालनी है, तो मिडल टर्म के लिए हम क्या करते हैं, N plus one by two. तो एन कितना आया है सत्रह, तो सत्रह यहाँ लिख दिया, प्लस वन बाय टू, सत्रह और एक अट्ठारह बटे दो, दो से अट्ठारह को भाग किया या काटा तो हमें मिला नाइन्थ टर्म। ओके, ये हमारी मिडल टर्म यानी कि नाइन्थ टर्म। ठीक है, अब A nine because ninth term है तो यहाँ पे आ जाएगा ए नाइन, तो वो क्या हो जाएगा हमारा ए प्लस एट डी, जितना यहाँ होता है ना नाइन है तो उसमें से एक को हम माइनस करते हैं, यहाँ आ जाता है ए प्लस एट डी, इससे एक कम यानी कि नौ है तो एक कम एट डी। ओके, तो ए क्या है हमारा माइनस सिक्स प्लस एट और डी क्या आया था फोर। ओके, इसे हम सॉल्व कर लेते हैं। माइनस सिक्स, आठ चौक बत्तीस, बत्तीस में से छः को माइनस किया तो हमें मिला छब्बीस, यानी कि मिडल टर्म होगी हमारी छब्बीस। मिलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।